तो भावतिक विज्ञान क्लास 12 के नेक्स्ट वीडियो में आज हम सब लोग इपसाइलेन नाट यदि की माध्यम की बैदुसिलता या निरुवात की बैदुसिलता क्या होती है कूलाम के नियम का सदिस निरूपन कैसे होता है इसके बारे में अध्यन करेंगे तो आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल आदर्स लिजिटल क्लासेज में स्वागत है सुरू करते हैं इपसाइलेन नाट सबसे पहले जानेंगे इपसाइलेन नाट होता क्या है तो इपसाइलेन नाट को कहा जाता है निरुवाद अबलिक वायू की बैदुत सीर्ता तो निरुवाद या वायू की बैदुत सीर्ता इसका काम जाता है ये हमने बताता है किसके मद्द बैदुत बल रेखाओं में सगहन्ता या विरलता को बताता है सगहन्ता या विरलता और बताता है ठीक है विरलता को बताता है करना कि या दूल सु Ware तो टो यहां सीटाइब कितनी पास या ति-, आज मि इन दूर गया है जिकर सो फेल हैं कि सारेन न आटो और कहार जाता है मिर वांयू की बैदूर और यह새x वेद्द रड़ा कितनी पास या कितनी दूर है वो उसी के बारे में बताता है ठीक है तो हमने कल देखा था वन अपान फोर पाई इपसाइलन नाट यह जो है नौ उड़े ग्रां यहां से हमकी साइलन नाट के मान निकालेंगे तो किया करेंगे हम कीसाली नाट इससे हम सब्सेप पहले प्लण गाउिस कि नाइक है जैगा ऊपर और वन कहा जाएंगे इसने में नीचे जाएगा नाइन इंटु 10 की पावर 9 नीचे आ जाएगा और उपार चल आएगा बात्रग भी बतल जाएगा पलट जाएगा कूलाम स्कॉर ऊपर नीटन मीटर स्कॉयर नीचे अब हम क्या करेंगे वर नीचे लिखो चाहें हमको चाहिए क्यवल इपसाइलेंट नाट इसे रोकेंगे फोर पाई को कहां ले आएंगे नीचे तो इपसाइलेंट नाट इस पॉर पाई इंटू नाइन इंटू टेन की पावन नाई कूलाम स्कॉर प्रति न्यूटन मीटर स्कॉर तो इसे हल करेंगे तो वन अपान फोर चार नवाई छत्यस अब गुड़े में कितना है पाई कामान कितना होता तीन दसंब्लों एक चार या बाइस बटा साथ गुड़े में दस की घाथ 9 कूलाम स्कॉर प्रति न्यूटन मीटर स्कॉर अगर हम इसे साल्व करेंगे गुड़ा कराएंगे यहां पर देखो दस की घाथ 9 नीचे प्लस का हो उपर जाएगा तो माइनस कर देंगे अब गुड़े में नीचे यहां पर कितना बच रहा है 36 गुड़ा तीन दसंब्लों एक चार अब यहां पर हम दस की घाथ एक हजार तीन जीरो प्लस के लिए रहें तो की जीरो माइनस के लिए लेंगे कि यहांनि एक हजार से गुड़ा एक हजार से भाग करेंगे एक हजार का मतलब तसकी घातीन होता वह उपर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा ठीक है तीन जीरों प्लस के लिए तीन जीरों माइनस के लिए तो हर करेंगे तो यहां से यह चानवाई 36 और यह 25 चौके 100 हो इसे भी काटेंगे तो तीन दो से जाटेंगे दो एक कंदो दो पंची दस दो सते 14 और यह कितना है एक सो अच्छी अब अगर जो इसे टोटल हम साल्व करेंगे तो यह कितना आजाएगा आठ तसमलो आठ पांच गुड़े दस की घात माइनस बारा ठीक है यह इतना दूपर औरे स्कॉर्य साट करें हमें इल्ल बन जायगा माम हां ही को यह इसका मान इसका मान इंगि गया कितना अर्शकरण नाड का मान होता है अठ दसमलो आप पांच गूड़ी दस की घात माइनस बारा कुलाम स्कॉरे अधन सब्यान मात्रंभी 7 में हो गया स्वीत से एकց लिए ऑफ बाद क्या से ब隻 छलिए अन्म इसका देख लेते तैं कुलाम किसका मतरक् होता है आवेस का बीमा होती है एक ज़र लगा तो ऐक आवी सक्वार और टक आवी स्क्वार नीचे निवटन किसका मतरक होता है बल्गा और ऑर बल्ग की और मीटर किसके मत रखोता है लंभाई की बीमा होती है उपर लगा तो हल करेंगे जब इसे तो M नीचे घाट एक है उपर जाएगा तो माइनस का एक L देखो यहाँ पर एक और यहाँ पर दो हुड़े में घाते जुड़ती है दो और ए तीन नीचे प्लस के उपर जाएंगे तो ती माइनस का है यहां पर दो उपर जाएगा तो प्लस का दो और दो पहले से ही उपर से कितने हो गया चार और एक इतने है दो यह हो गया तो यह मोस्ट इंपाइटेंट है बोड पर इच्छा के लिए कि इपसाले नाड का क्या होता है या मातरक क्या होता है ठीक है और मातरक और मांज होते हैस्के फेपर होतेь होगे DAY नाड क्या होता है बता दिया अब इसलिए कि प्रियोग किया जाता है ताकि बल जो बैद्युत बल में उसके मान को कम किया जा सकते जैसे कहां कर सकते हैं जैसे हम ले लेके लेक एड़ प्लस की दूसरी प्लैट माइनस इन दोनों के मुण कौन सा बल लगेगा आगए चेफ़केंगी तो फिर प्लस माइनस के आने से क्या आएगा पूट होगा कुछ हानिया होंगी इसलिए यह आपस में चिपके ना यहां पर एच चीज लगाई जाती है और वो चीज होती है कोई एक प्लास्टिक लगा दी जाए कोई एक कागज भर दिया जाए अन्य पदार्द यही पदार्द क्या क प्रभाव को दर्शा अतरैंग को ब्रभाव को अरपदार्द क्या होते हैं तो परावयदूत पदार्द जिनमें आवेस का आदान प्रदान्या इस्थान आंतरण नहीं हो सकता लेकिन उसका प्रभाव जाता है तो वे पदार्द हुआ है जो बन दो आवेस है या फिर ब्रेकट में लेगे जो बिद्दूत भारा अवेस कोही क्या कहा जाता है बिद्दूत भारा या बेस सब्सक्राइब करने लगता है वही है विद्दुद धारा तो प्रवाह नहीं कराते परंतु कि इसके प्रभावों को प्रभावों को यह प्रभावों का प्रवाह कराते हैं प्रभावों को दर्साते काॉंसे प्रवाह या अश्मी एक है कूंसे प्रवाह कर हैं क्यों फ्रकौश्श है और आरं ड़र्वाहyas प्रवावन्हम फिर्वाय नहाई है प्रवेर्व और लाएं जैसे में लिख देंगे जैसे में लिख लो कांच कांच कांगाज मोम और अब्रक जल जल भी जल में विद्धु धारा का प्रवाह नहीं होता है लेकिन उसका प्रभाव रहता है ठीक है अब परा वैद्धुत पदार्द क्या होते हम लोग जान गए अब परा वैद्धुतां भी क्या होता वो देखेंगे तीसरी एटिंग हमारी क्या है परा वैद्धुतां तो परा वैद्धुतां जैसे हमने देखा गलन का क्या होता है कछान के वालाइ घंऊंक गलन और किसी वस्तुब का उबलनाग्य कहलता है खीवाय तो यह क्रिया जितने अब्ला पर होती है ठीक है वो कहलाता है उसका कोथनांग गल्लांग हिमां ऐसे ही परावैदुद पदार्थ कितना मतलब बल को कम कर रहा है यह बल को क्या करता है कम बैदुद बल के प्रभाव को क्या करता है कम करता है लिख लेंगे नोड में परावैदुद पदार्थ बैदुद बल के तो वही क्या कहलाता है उसका परावैदुतांग तो कोई भी परावैदुत पदार्थ जितना वो बल का मान कम कर रहा है वो क्या कहलाता है परावैदुतांग ठीक है परावैदुतांग को के से लिखा जाता है प्रती क्या है इसका कैपिटल के बराबर सूत्र होता इस सूत्र से हम पता लगा सकते हैं कि कहां पर जो है बलकामान काउन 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 कम कर रहा इस साइलन को कहा जाता है माध्यम की पैद्दुसीरता कि रहा हम यहां पर लिखे दे रहे हैं उपर एयकर को क्या जाता है 930 मात्यम जैसे कोई भी माध्यम हो जिस माध्यम का परवयद्धुतायं निकाल रहे हैं यह उसे माध्यम कि भेत wants इन का जैसरा का परावधुतायंक्तर नियंग निकाल रहें tieteger का अग्वाज का नि。 तो इसलें किसका होगा कांगर बाकित निर्वात की रहेगी तो माध्यम की बद्दुत्र। ठीक है यह हो गया अब यहां से परिभाषा क्या बनाएंगे इप्साइल नाट को क्या कहा जाता है माध्यम की बद्दुत। इपसालेंट नाट को क्या कहा जाता निर्वात या वायू की बैद्धु सिल्ता और दोनों लोगों को क्या करा ज़र है भाग तो माध्यम की बैद्धु सिल्ता तथा निर्वात की बैद्धु सिल्ता भाग का मतलब अनुपाद माध्यम की बैद्धु सिल्ता तथा निर्वा लैए ? आ है है कि तो पर्यवास देखनें थे है मांध्धन की बैदु शिव्ता वह निर्वात की बैदु शिर्थ के अनुपात को पराख साफन कर सकते से सूत राएगा कि जो इससालेबर होता है इस अले नाच इंटू के के बराबर होता थेक्षा है किसी भी माध्यम की अगर मध्युद्ध सिटा निकालेंगे तो निर्वात की बाध्युद्ध सिल्था को हम किससे गुड़ा करा काम करने का काम करता है ठीक है तो इसके प्रियोग से कुलाम बल या बैदुद बल का मान कम हो जाता है ठीक है तब हम आगे देखते हैं कुलाम नियम के सदिस निरूपन तो शुरू करते हैं पूलाम बल का सदिस रूप या सदिस निरूपन तो पूलाम बल के लिए हम इस के लिए हम क्या करते हैं एक कार्तिय तल बनाते हैं एक सच और वाई अच्छी की क्याल बना करते हैं यह कहला है यहां पर ओ यानि मूल बिंदु यहां पर एक सोर वाई के मा तो और यह कौन दिखा रहा है तो आरवन वेक्टर इसकी पोजीशन को बता रहा है ठीक है तो आरवन कौन क्या गह सकते हैं यानि एक सेंटर है इस सेंटर से क्यों की पोजीशन कहां पर यह बताएगा आरवन ऐसा ही क्यूंटू का पोजीशन कहा है इसके इंदर से तो यह कौन बताएगा वेक्टर इसलिए लगा दियागे क्योंकि यह कौण सीड़ास है सभी होती है मांकि साथ तो आयँ तू बेक्टर मूलबिन्दु ओ के साथ पेच्छ किसकी स्थिति सदिस हैं Q2 की सदिस है क्यूटू के बीच की दूरी समान होगी जितनी दूर क्यूटू होगा उतनी ही दूर क्यूटू से क्यूटू की पोजिशन क्या है यह कौन बता रहा है आप क्यूटू से क्यूट की पोजिशन क्या है क्या यहारवान टू सदिखा रहा है तो ऑला क्यूटू के कारण दूसरे क्यूटू के कारण क्यूट पीचिती सर्दिस को दो के कारण एक की इस्थिति सदीश अब एक के कारण दो कि इस्थिति सदीश तो आहे टूउटीउ लगा दिया बराबर क्यूटं से किस ओर है क्यूटू याने लाइओ ऑर तो इसकी दिसा ऊपर लगा दिया चिक है कि सट दिस रास में क्या होती मान और इसकी मान क्या होगा एंगे मान कि मान तो ही रहेगा और यह का इसके ऊपर लगा देंगे तो इसको बताएंगे इसे कहते हैं एक होता है यूनिट वेक्टर माब्रग सथिस्स होता है जाले इस वहा लेका यह आइसे फीर ऑन क्या करें और द्यान सब सक्केना क्या कहने दो गुटू-वार hand सब्खेंगे तो क्यों और क्यों डिदर करेंगा प्रतिकरसित आपके क्या करेंगा इस क्यों को दुभी हो एक क्या करेंगा एक प्रतिकरसित शिभी wizard और इस वाले बल की भी दिशा की दर है इस ओर दोनों की दिशा क्या है समान है ठीक है अब दोनों प्रतिकर्शन पर लगाएंगे अब यह पहले आवेश पर बल लग रहा है किसके कारण स्निंटल है यंदि की दिशा कि दर है इसकी इको है इस की इंटीस है टैर वाले की दिशा का रवार की तिसा कौन बताता है का ऊबरोट वाले के डिसा क्यों गया के ठीके संद्थाल पहले क्यों निष्ण और चिस Nous अब टूर्ल पर क्कून लग रहाओ repeat तो मुझन के पर बल कि यह पढ़ चुके है दो आवेस्टों के मत्वर कितना लगता के कांस्टेंट वाला पांप एकसाले ना पहला इतिक दूसरा आवेस्टू दोनों के बीच की दूरी क्या है और वन टू कहें देंगे या रिटू वन दोनों के मान गया है समाइब इसको आप देखो 21 व गां जिसा एक रहा है तो उसमें यूज किया रहा है इसमय करनद नमघ तो इसल पर कितना पल लगा रहा है बारा इस वाले बल की दिसा किदार कि वहां है को तो यह वाला वाला एक यह वह वथाष्म क्योंकि बल कौन सी रासी होती है सदिस रासी में मान के साथ साथ क्या होती है अब परंतु हम देखेंगे जो आर वन टू कैप और अर्टू वन कैप हैं दोनों के मान बराबर लेकिन दोनों आपस में कौन से सदिस हैं दूसरा सदिस्स हरे है डूसरा सदिस där मिया जोड़ेंहें दिश्ची में कांतर है तो आगे क्या जोड़ेंहें माइनस और फ्लस काशल ऐता है दिशा को दिश चिन समान है तो दिसा भी समाद अब अगर चीनला लग लग है तो दिसा भी अब घ्र हम क्या लेशकते थार टुवन क्यों करें क्यों कि दोनों की दिसाएं क्या है अलग है तो इसकी जगह पर यहाद पर दोनों सब्सक्राइब करता है एंदोनों में दिशा वो यही कूलाम बल का सदिसनी रूपण या पैसनी रूपण या बैदुत बल इसक के नियम का सदिस रूप inimर यही है ठीक है देखेंगे देखो दोनों और लगरारें स्थ्य मॉल सबीक्राइहां। olması का यांसर्प यह कैसे होता है देख चुके हैं तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अब हम जो है बैक्दुत आवेस जो है यहाँ पर खतम चुका है अब बैदुत आवेस पर आधारिक नुमेरिकल्स उनको हम आसाल करेंगे फिर इसके बाद हम बैदुत छेत्र पढ़ेंगे ठीक है